मेरे साथीगण, सभी मंडल सेक्टर के प्रभारी और सदस्यगण, सबसे पहले मैं शुरुआत करना चाहता था कि मंडल सेक्टर की हम बैठक करें। क्यों? हमारा चुनाव भारतीय जनता पार्टी से नहीं है, भारतीय जनता पार्टी के संगठन से। हमें यह याद रखनी है बात कि समय बदल गया है, समय में परिवर्तन है। आज का मतदाता बहुत होशियार है। पहले एक नेता 10 गांव में जाके कह सकता था कि कांग्रेस को वोट दे देना और गांव मान जाता था। आज तो बाप बेटा भाई भतीजा चाचा चाची अलग अलग वोट देते हैं। और जब तक आप लोग उनका ध्यान ना आकर्षित करें, एक एक तक नहीं पहुंचे, चुनाव जीतना संभव नहीं है। आप सबने जो यहां बैठे हैं, मुझे कोई ज्ञान नहीं देना, आपने तो कांग्रेस की नींव बना के रखी है। आज प्रश्न एक उम्मीदवार का नहीं है, हमारा उम्मीदवार तो साधारण सरल स्वभाव का उम्मीदवार है। आज प्रश्न है हमारे प्रजातंत्र का, हमारा प्रश्न है हमारे संविधान का। बोलो सरकार बना लो, अब तो इस पंचायत चुनाव की भी जरूरत नहीं है, बोली बोलो सरपंच बनो। तो ये हमारे सामने चुनौती है, ये उपचुनाव की चुनौती नहीं है, ये तो मध्य प्रदेश के भविष्य की चुनौती है। हम कैसा मध्य प्रदेश बनाना चाहते हैं। कांग्रेस की सरकार रही 15 महीने, 2.5 महीने गए आचार संहिता और लोकसभा में, 1 महीना गया सौदेबाजी में, 11.5 महीने मेरे पास थे। 11.5 महीने में कांग्रेस की सरकार ने मध्य प्रदेश की जनता को परिचय दिया, अपनी नीति और नियत का परिचय दिया। और आज आपको जनता के बीच में जाकर, माफी नहीं मांगनी। मेरा प्रयास था कि जब आप जो कांग्रेस परिवार के सदस्य हैं आम जनता के बीच में जाएं, आप अपनी छाती ताने हुए जाएं, आपको शर्माना ना पड़े। तो मुझे पूरा विश्वास है, अब 20 दिन बचे हैं, अब भी घोषणा हो रही है, जैसे मैं बोल रहा हूं घोषणा हो रही है उपचुनाव की। 20 दिन के अंदर उपचुनाव हो जाएगा, समय नहीं है।
समय नहीं है अब तो, घर छोड़ के, काम छोड़ के, सब कुछ छोड़ के अगले 20 दिन आपको कांग्रेस को समर्पित करने हैं। आप यहाँ आए हैं, यहाँ कोई जो भी मंडल सेक्टर के हमारे जिम्मेदार साथी हैं, आप यहाँ आए हैं, यहाँ कोई ठेका नहीं मिलने वाला, यहाँ कोई कमीशन नहीं मिलने वाली। आप आए हैं क्योंकि आपको कांग्रेस में विश्वास है। आप आए हैं क्योंकि आपके कांग्रेस की संस्कृति, कांग्रेस के संविधान, कांग्रेस के नेतृत्व में विश्वास है। यही निष्ठा आपको खींच के यहां लाई है। सही बात है ना? और यही निष्ठा 20 दिन और। मेरा आपसे निवेदन है, 20 दिन सब कुछ भूल जाइएगा। आखिरी 3-4 दिन में भारतीय जनता पार्टी बहुत मजबूती से काम करती है और कांग्रेस को जब नुकसान होता है आखिरी 3-4 दिन में होता है। आपने देखा है, जिन्होंने चुनाव देखे, वो जमाना चला गया कि बड़ी बड़ी रैली हो जाएगी, 200 गाड़ियों की रैली निकलेगी। अब तो 200 गाड़ियों की रैली निकाल लो और 25,000 से हार जाओगे, ये भी होता है। तो आपको जमीन समझनी है। कभी कभी हम भूल जाते हैं, हम दूसरी दुनिया में रहते हैं। आज दुनिया बदल गई, वोटर बदल गया, परिस्थितियां बदल गई, लोग बदल गए। हमारे साथी 10 साल पहले 8-8, 10-10, 12-12 घंटे काम कर सकते थे, अब स्वास्थ्य नहीं देता, स्वास्थ्य साथ नहीं देता। ये स्वाभाविक है, समय को कोई रोक नहीं सकता। आपको समय पहचानना है। और मुझे पूरा विश्वास है, जो आप लोग यहां बैठे हैं, अगर आपने अपनी कमर ठान ली तो कोई नहीं रोक सकता। कांग्रेस की सरकार फिर से बनेगी। ये जो नोटों की सरकार है, हमारी वोटों की सरकार बनेगी। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।